नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आपको अपने angel one ऐप से कैसे अपना P&L समरी देखनी है, आपको कितना प्रॉफिट हुआ कितना लॉस हुआ वो पूरा स्टेटमेंट आपको कैसे देखना है। तो सबसे पहले आप लॉगिन कर लेंगे अपने angel one ऐप पे। उसके बाद आपको यहाँ पे फंड सेक्शन दिख रहा है, फंड्स में आप क्लिक करेंगे, यहाँ पे व्यू फंड्स ट्रांजैक्शन दिख रहा है, इसमें हम क्लिक करेंगे। उसके बाद क्लिक करने के बाद यहाँ पे P&L समरी में हम यहाँ पे रिपोर्ट्स टाइप में P&L समरी पे यहाँ पे हम क्लिक करेंगे। उसके बाद हम यहाँ पे फाइनेंशियल ईयर डाल देंगे, जो भी फाइनेंशियल ईयर का देखना है। उसके आप व्यू ट्रांजैक्शन करेंगे यहाँ पे, लेकिन व्यू ट्रांजैक्शन करने के बाद आपको यहाँ पे दोबारा डालना पड़ेगा। रिपोर्ट टाइप हमको P&L statement देखना है, अपना P&L समरी देखनी है, यहाँ पे इक्विटी का देखना है और फाइनेंशियल ईयर जो भी देखना है आपको सारे फाइनेंशियल ईयर का आपके यहाँ पे दिख जाएगा। जैसे हम करंट फाइनेंशियल ईयर का देख लेते हैं, यहाँ पे गो करेंगे तो अभी हमने कोई भी ट्रेड नहीं किया, इसमें कोई भी बेचा खरीदा तो है लेकिन बेचा नहीं है, तो यहाँ पे P&L statement हमको दिखाएगा नहीं जब तक हम बेच नहीं देते हैं। तो जैसे हम यहाँ पे अभी हमने लास्ट टाइम बेचा था फाइनेंशियल ईयर 2021 में, तो यहाँ पे गो करेंगे तो 2021 का हमको यहाँ पे P&L statement हमको दिख रहा है। वैसे ही आपको अगर जिस भी फाइनेंशियल ईयर का देखना है, एफ एन ओ का देखना है, करेंसी का देखना है या ऑल देखना है, सारे ही आप यहाँ पे देख सकते हैं। अभी एफ एन ओ का भी हम करते नहीं है तो यहाँ पे हमको दिखेगा नहीं फ्यूचर एंड ऑप्शन। अगर आप करते हैं तो यहाँ पे हम आपको सारी ही डिटेल्स दिख जाएंगी। जैसे हमारे यहाँ पे हमने इक्विटी किया था फाइनेंशियल ईयर 2021 में, तो यहाँ पे हमको उसकी डिटेल्स दिख रही हैं। इस वीडियो में आपको समझ आ गया होगी कैसे आपने अपना P&L समरी देखनी है, P&L statement देखना है angel one ऐप में। अगर आपका angel one ऐप में अकाउंट नहीं है तो उसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, वहां से आप, आप ऐप डाउनलोड कर सकते हैं और अपना अकाउंट ओपन कर सकते हैं। और भी ऐसी ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए आप हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड SUBSCRIBE जरूर करें। मिलते हैं अगली ऐसी ही इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ। Thanks for watching.